हलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सहोस अब सॉलूसन्स पर और आप देख रहे हैं हमारा एंगुलर एट का फुल टुटोरियल अगर आप एंगुलर में अपना सफलगरी बनाना चाहते हैं तो आज ही रजिश्टर कीजिए साउस आउफ्ट के ओंलाइन कोर्स के लिए क्यों हमने त्यार किया एक कस्टमाइज ट्रेनिंग प्रोगाम जहां पर आपको मिलती है कॉर्पेट लेवल की नौलेज सारी साथ में आप काम करते हैं तो आज ही जोइन कीजिए साउस आउफ्ट के लिए लिंक इस इन दिस्क्रिप्शन पिलोग दोस्तों जैसा कि पिछले वीडियो हमने जेसन पाइप के बारे में देखा कि जेसन पाइप क्या कंसेप्ट हो अंदर उसका कोडिंग और प्रेक्टल करके भी देखा हमने वीडियो टुटोरियल में और दोस्तों आज आपके लिए जो वीडियो लेका है वह बहुत ही इंपोंटेंट है इसमें यह देखेंगे कि क्या होता है मिन्स कि हम अपना पाइप कैसे क्रेट कर सकते हैं मिन्स कि अभी तक जितने भी पाइप हमने देखे थे सिस स्टम में इन विल्ट थे मिन्स कि अंगुलर के अंदर बने बनाया थे जिसको हमने यूज करके देखा और आज इस वीडियो टुटोरियल में अपना पाइप बनाएंगे अपने एकॉर्डिंग आजए शिनारियो राइट तो दोस्तों इसका क्या कंसेप्ट होता है कैसे ब ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब आप और इमेल में मिलती रहे तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो टुटोरियल को दोस्तों एंगुलर 7 में pipe create करने के लिए हमें यूज़ करना होता हैette pipe decorator यूज दोस्तों सबसे पहली बात यह है कि हमें जब भी orie करना होगा तो हमें pipe और pipe transform को angular core libraries से import करना होगा आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि यह pipe और pipe transform को हम angular core libraries से import करते हैं right तो pipe transform जो transform है transform एक method है वो यह decide करता है दोस्तों कि input type क्या है number of arguments कितने है right और output type क्या होगा इन सारे चीज़ों को यह transform method decide करता है जो कि हमारे angular के core library में already रहता है तो जब भी हम अपना custom pipe बनाएंगे pipe create करना होता है अपने application के अंदर तो इसका practical करकर हम देंगे देखेंगे इस वीडियो tutorial में दोस्तों नीचे आप यह देख रहे हैं कि हम export class pipe class को implement कर रहे हैं pipe transform के तुर राइट तो यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने transform parameter पास के return type पता दिया means की transform method जो है यह decide करता है कि input type क्या होगा और return type क्या होगा output type क्या होगा राइट तो चली इसका practical करके देखते हैं चलते हैं project के तरफ तो इससे आपका better understanding होगा आपका इंप्लोई का डेटा होगा और जब भी कोई मेल का डेटा हम सो करेंगे तो हाँ पर मिस्टर अपने आप लग कराएगा या फिर जब फीमेल का होगा तो मिस्ट लग कराएगा जो कि हम उसके लिए हम अपना कस्टम पाई बनाएंगे तो इसके हम सबसे पहले क्या करते हैं दो कुछ डेटा असाइन कर लेंगे राइट और यहां पर कि एक हम पहले डेटा बनाते हैं कोड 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 में डेटा हमने रख लिया मालों दोस्तों हम रख लिया 001 उसके बाद हमने नेम ले लिया इसमें हमने रख लिया अजीत उसके बाद हमने जेंडर लिया राइट उसके बाद हमने रख लिया मेल इसके बाद हमने सैलरी ले लिया और इसमें हमने डाल दिया राइट अब यहां पर दोस्तों क्या करेंगे कि यहां पर एक कॉमा लगाएंगे और तदिया इसको कॉओपी कर लेते हैं राइट त कि दूबाढ़ा बार लिखने ना पड़ेक शण ग्राद सक्वाइड कर लेते हैं कि आ lookin तम यह पर हमने दोस्तों क्या करेंगे को की कि यहाँ पर हमने को टू लिया हमने यहां पर हमने 3 कर दिया, यहां फोर कर दिया और यहां हमने 5 कर दिया, right, name भी change कर लेते हैं, यहां पर हमने sony कर दिया, तो इसको हम female कर देते हैं, ताकि difference पता चले, यहां पर हमने लिए कि आकाश कर दिया इसको में रहने दिया हमने यहाँ पर रीता कर दिया तिहां पर मेरए को बन घया दो दूसेतों अगला हमारा वर्क होगा कि हम एक पाइप क्रियेट करेंगे रैट तप पैप create करने के लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों चलो एक यह नय टर्मिनल open कर लेते हैं नय टर्मिनल ओपन करने के बद यहाँ पर नया टर्मिनल open हो जाएगा right और यहाँ पर हम थो यहां पर हम टाइप करने का कमांड होता है चैन्जी अच को ़ीहर जन्रेट पाइप और क्लीकों परेंगे जैसे इंट करेंगे दोसुरद दो कर लेते हैं इसमें देखे बन गया यहाँ पर आप देख सकते हैं दो फाइल जनरेट हो गया यहाँ पर मैंने थे पहले बता है कि हमें इंपोर्ट करना होता है कहां से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह डेकुरेंटर बन गया पाइप नेम से और यहाँ पर जो क्लास है जो हमने बताया था कि हमें इंप्लिमेंट करना होता है इंप्लिमेंट करता है तो उसके लिए यह यहां पर हम अपने एक कॉर्डिंग यूज करेंगे इसको हम चेंज कर लेंगे वैलू हमारा स्ट्रिंग भेजेंगे जैसे कि हमारा नेम स्ट्रिंग जाएगा उसके लिए हम यहां पर स्ट्रिंग लेते हैं स्ट्रिंग और यहां पर जो दोस्तों है यहां पर हम जेंडर कर लेंगे तो यहां पर हम जेंडर लेंगे दोस्तों कि और इसको भी हमें स्ट्रिंग कर लेंगे कि क्योंकि हमें पता है कि हमारा जो डेटा या डूल में ही आएगा और इसे ट्रिंग कि करेगा तो यहाँ पर भी होजिद्व कर लेते हैं तो रैट उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे यहाँ पर की चेक करेंगे की इफ है यहाँ पर जेंडर डॉट टू लोवर केस और एक वल एक वल टू यहाँ पर अगर हमारा मेल आता है कि था हमारी टर्न क्या करेगा दोस्तों यहाँ पर रिटर्न यहाँ पर हम कर लेंगे रिटर्न में यहाँ पर मिश्टर प्लस जो हमारा वैलू आएगा राइट यहाँ पर वैलू उसके बाद दोस्तों हम यही पर इल्स कंडिशन लगा लेंगे और इसमें रिटर्न करा लेंगे मिस उसके बाद प्लस वैलू राइट दोस्तों यह हमने क्या किया कि यहाँ पर हमने ट्रांस्फॉर्न मेथट के अंदर हमने जो वैलू पास करेंगे उस पर हम चेक करेंगे जो जेंडर आ रहा है अगर अगर फीमेल आ रहा है अगर फीमेल आ रहा है मिंस की इमेल नहीं तो फिमेल यह आएगा इलस कंडिशन में तो मिस रिटर्न करें राइट अब इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों कि चलेंगे यहांपर सबसे पहले तमझी लेते हैं कि सीज के एक्जामपल कर रहे हैं यहां पर हमने लिया कि कर स्टम पाइप एक्जामपल राइट और इसके बाद दोस्तों क्या करेंगे कि यहां पर में टेबल लेंगे राइट और One Second Table लेंगे और इसमें क्या करेंगे इसका Border define करेंगे ताकि Table Format में दीखेगा Border 1 कर दिया हमने और इसके अंदर हम TR लेंगे राइट और TR पर हम क्या करेंगे दोस्ति हापर NG4 लगा लेंगे star NG4 equal to इसमें हम क्या लेंगे दोस्तों कि Let Employee कि आफ इंप्लोईज राइट यह होगा दोस्तों यहां पर हम अब टीडी में बाइंड कर लेंगे सारे डेटा को राइट यहां पर हमने क्या की इंट्रोपलेशन लिया और यहां पर हम क्या करेंगे किए इंप्लों कि इंप्लोई दोट और से इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहां पर एक और टीडी लैंगे यह पृuss में हम बाइंड करेंगे कि इंप्लोउई अ कि हम डॉप्लोई जोट नेम इसको इन श्रुक्ण कर लेते हैं बार बार लिखने से बचेंगे लड़ ह miss right यहां पर हमने copy किया्याहाँ पर स्थ यहां पर हमने नेम apa जेन्डर ले लेंगे हागा यह डेट और हम टिशन फायल पर बना था डेट रराइट और यहां पर हम कर लेंगे salary right यह हो गया दोस्तों इसको घर हम सर्व करते हैं इसको सेप करके अगर हम देखते हैं दोस्तों रघ द्राउज Jordan में आपको दिखाता हूं कि हम ताह Seit Ai मींने कोई लेते हैं कि हम नहीं किया और उसका effect देखेंगे तो इससे पहले मैं दोस्तों आपको यह चीज़ बताओं कि जब हमने pipe create किया था तो जो भी हम pipe या component या module create करते हैं तो इसको हमने हमें क्या करना होता है दोस्तों app.module.ts के अंदर declare करना होता है तो आप यहां पर देख लिजिए कि यहां पर declare हो चुका है पेज पर जाएंगे और यहां पर नेम पर हम pipe apply करेंगे पाइप का sign यह होता है आपको पता है जैसा यहां पर हम यहां पर pipe apply करेंगे अपना custom pipe जो कि हमने बनाया था my pipe के name से right my pipe apply किया और किस पर हम apply कर रहे है employee dot gender right तो इसको हम save करेंगे दोस्तों अब यह क्या करेंगा दोस्तों कि हमने नेम पर my pipe apply कर दिया इस पर चेक करेंगा कि जो नेम जा रहा है उस पर जेंडर जिस जो इस नेम के साथ में एकशी करते हैं सकते हैं तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि सब्सक्राइब करते हैं यह सिम्पल सा तरीका जैसे मैंने बताया का मैं पके य乐 करना होता जो कि पर अपने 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 हम वाइल और जिस पर हम अपलाई करना होता है ओप दोनों पास करते हैं उसके बाद हम अपने ed нож को अपलाई करते हैं गश्वारी करें शाधर कशनाया है कि जहां पर अखना जैसे यह तो समझ में आ गए होगा दोस्तों कि अपना कश्णम पाइप कैसे बनाते हैं और कैसे अपलाई करते हैं फिर भी आपके माइन में कोई कंफियों नो दोस्तो थाम अमारे कमेंट को दूर करेंगे दोस्तों चलिए मिलें आगले वीडियो में आगले टॉपिक के साथ अब तक लिए thank you so much